दोस्तों, इस बार जो है Tata हमें बहुत ही अच्छी चीज़ देने वाली है। इस बार Tata की अभी तक जो है ईवी में नेक्सॉन आ रही थी, पेट्रोल में भी आ रही थी, डीजल में भी आ रही थी, बट इस साल जो है हमें ये गाड़ी देखने के लिए मिलेगी CNG में। CNG का वेरिएंट इस गाड़ी में हमें देखने के लिए मिलेगा, जो कि बहुत ही अद्भुत और शानदार रहने वाला है। और जैसे Breeza हुई, अपना ग्रैंड विटारा हुई, इनकी जो है मट्टी ख़राब करने वाला है ये वेरियंट, क्योंकि देखो tata nexon एक तो इंडिया की है और ये गाड़ी मजबूत भी होती हैं क्वालिटी वाइज भी, और हर चीज़ से जो है गाड़ी जो है मजबूत होती है, लुक वगैरह भी गाड़ी का अच्छा है, तकड़ा है। फिलहाल मैं आपको जो बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ गाड़ी जो है CNG में आएगी। चलो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है कि गाड़ी CNG में आ रही है। काफ़ी सारे लोग हमारे भाई लोग ऐसे होते हैं कि जिन्हें CNG में गाड़ी चाहिए, डेली ज़्यादा रनिंग होती है, उनके लिए CNG गाड़ी बहुत अच्छी होती है। और पेट्रोल के भाव तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले जो है इस गाड़ी में हमें कलर चेंज देखने के लिए मिलेगा, जो कि ब्लू कलर जो है इसका, ये आप देख सकते हो, ये वाला कलर हमें देखने के लिए इस गाड़ी में मिलेगा, जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है और ऐसा लग रहा है कुछ कुछ ईवी टाइप, बट CNG पे भी शूट करेगा ये कलर अच्छा है, ठीक है जी। और मैं आपको बता दूं, आप इसकी डिग्गी में देख सकते हैं, जैसे कि इसकी डिग्गी में मैं आपको दिखा दूं, सिलेंडर जो है नीचे की तरह लगे हुए हैं, ठीक है जी। ऊपर काफ़ी स्पेस जो है, बूट स्पेस बढ़ जाता है इस चीज़ से भी। आपने Breeza वगैरह में देखा होगा स्पेस कम मिलता है, इसमें अगर आप कहीं दूर भी जा रहे हैं तो आपको स्पेस जो है गाड़ी में अच्छा खासा मिल जाता है। स्पेस की बात हो गई, कलर की बात हो गई, अब चलते हैं गाड़ी के इंजन वगैरह की। भाई इंजन में कैसी जान है नहीं है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसमें हमें 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेगा, जो कि इंजन हमारा जो कि टर्बो इंजन रहने वाला है। 170 एनएम का टॉर्क, 120 की पावर जो है ये इंजन प्रोड्यूस करता है। और मैं एक बात आपको बता दूं, सब सबसे पहले CNG की गाड़ी में ये चीज़ पहली बार होने वाली है। अभी तक ये चीज़ किसी भी गाड़ी में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। इतना पावरफुल इंजन किसी भी गाड़ी में अब तक नहीं आता है। देखो जी, गाड़ी के इंजन की बात होगी, इंजन भी आपको मजबूत मिल रहा है। इंजन गाड़ी के कलर की बात होगी, नया कलर ब्लू इसमें हमें देखने के लिए मिलेगा, ठीक है जी। और जो सामान गाड़ी में आ रहा है अब तक, अंदर का सिस्टम वगैरह जो भी चीज़ें आ रही हैं अब तक, सब यही चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। और क्या चाहिए भाइयों आपको, क्योंकि पेट्रोल में गाड़ी आने वाली ईवी वगैरह होती तो कुछ थोड़ा बहुत चेंजेस गाड़ी में किया जाता, बट जो अभी तक दूसरा है थर्ड मॉडल नेक्सॉन का आ रहा है, ऐसा ही कुछ इस मॉडल को देखने के लिए आपको मिलेगा। अगर नेक्सॉन की CNG वाले वेरिएंट की प्राइस की बात करते हैं, 9.25 लाख रुपीस से जो है इसका मॉडल शुरू हो जाता है CNG का, जो कि फाइव सीटर गाड़ी अपनी रहने वाली है, 1200 सीसी के इंजन के साथ। चलिए करते हैं गाड़ी का वेट, कब तक गाड़ी जो है लॉन्च होती है, किस किस को गाड़ी का बेसब्री से इंतजार है कमेंट बॉक्स में बताइए, किस किस का इस गाड़ी को लेने का मन है वो भी बताइए, और Breeza पे कौन कौन जा रहा था और इसको देखने के बाद रुक गया है ये भी बताइए।